इस खुपसूरत तजरुबे को करने के लिए डाइल्यूटेट लिक्विड सोप और एक सीरिंज दरकार होगी अब आप सीरिंज में ये डाइल्यूटेट सोप सलुशन भरे और इसके बाद बूंद बूंद करके इसे दोबरा सोप सलुशन में ही डाले अगर ये उचाई से गिरे तो ये आपको बिलकुल मोती जैसे नजर आएंगे ये बूंदें सोप सलुशन में एक दम मिलने ही जाते लेकिन इनका वजूद कुछ वक्त के लिए इसमें बना रहता है वो मोती जैसे चमकते हैं बहुत सी बूंदें आपस में मिल जाती है दरसल ये होता है कि साबुन के मॉलेकुल्स इस महलूल में मिलने की मुखालिपत करते हैं इसी वज़े से आप इन्हें वाज़ तोर से देख सकते हैं अगर आप सुई की मदद से खूप सारी बूंदों को एक सार डाले तो वो भी साबुन के सलुशन में शामिल होने की मुखालिपत करेंगी और आपको एक बहुत हुपसूरत सा नमूना नज़र आएगा इस तजरुबे के लिए सिर्फ साबुन का घोल और सीरिंच दरकार होगी